हेलो एवरीवन, नमस्ते, कैसे हो आप सब? होप करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ पुराने कपड़े, छोटे-छोटे जो कपड़े के टुकड़े होते हैं उसमें से फॉर धमाकेदार बहुत ही यूज़फुल आइडिया। सबसे पहले मैंने दो पार्ट लिए हैं 18 बाय 9 इंचेस के, उसके बाद एक ये पार्ट लिया है 15 बाय 17 इंचेस का। देखिए यहाँ पे अगर आपको वन रेक्टेंगल पीस लेना है तो भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे बचे हुए कपड़े का use किया है, इसीलिए मैं यहाँ पे ऐसे छोटे-छोटे टुकड़े लिए। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो हमारा 17 बाय 9 इंचेस का पार्ट था उसे हमें प्लेन कपड़े के साथ जोड़ देना है, जो प्रिंटेड है वो, और एक बड़ा सा रेक्टेंगल पीस रेडी करना है। अब आपको इसके साथ राइस बैग भी जोड़ सकते हैं और उसे साइड में रखें। और बेल्ट बनाने के लिए आप यहाँ पे 14 बाय 4 इंचेस के दो स्ट्रिप लें। तो यहाँ पे आप कोई भी कपड़ा भी ले सकते हैं और बेल्ट आपको जैसे बनाने हैं, जितनी लंबाई के उतने बना सकते हैं। इसे हमने फोल्ड करके स्टिच करके रेडी कर लिया है। उसके बाद ये जो हमारा रेक्टेंगल पीस है उसके ऊपर यहाँ पे सेंटर में जितनी भी आपको जगह रखनी है उतनी रख के इसे अटैच कर लें। और इसके साथ हम राइस बैग जोड़ के सीधी सीधी लाइनें बना लेंगे कुछ इस तरीके से। देखिए यहाँ पे राइस बैग जोड़ सकते हैं, अगर, अगर आपके पास फोम नॉन वन है तो वो भी जोड़ सकते हैं। इसी के नाप से हमने अस्तर कट किया है जिसे हम यहाँ पे दोनों साइड स्टिच कर लेंगे। दोनों साइड स्टिच करने के बाद अस्तर को आपको क्या करना है, देखिए इस तरीके से आपको फोल्ड करके अच्छे से इसे फ्लैट करना है। और यहाँ पे देखिए टू बाय टू इंचेस का बॉक्स बना लें और कट कर लीजिए। दोनों साइड से आपको यही सेम मेथड करनी है। दोनों कॉर्नर पे टू बाय टू इंचेस का आपको बनाना है बॉक्स। इस बॉक्स को आपको कट कर लेना है। और फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ फ्रेंड्स लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। और वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। देखिए अब हम क्या करेंगे, अस्तर को और ये जो हमारा कपड़ा है उसे अच्छे से इस तरीके से खोल के फ्लैट कर लेंगे दोनों साइड से, अस्तर और मेन पार्ट को अलग-अलग तरीके से। अब हम दोनों साइड से हमें स्टिच करना है, लेकिन थोड़ा सा पार्ट आपको खुला रखना है। देखिए मैं आपको बताती हूँ कितना, इतना सा पार्ट आप खुला रखें। देखिए मैं मार्किंग करके रख लीजिए, बा-, बाकी जो भी जगह है वहाँ पे आप स्टिच कर लीजिए। दोनों साइड में आप पहले स्टिच कर लीजिएगा। दोनों साइड में हमने स्टिच किया है और ये देखिए यहाँ पे हमने खुला छोड़ा है। अब ये जो टू बाय टू इंचेस के बॉक्स बनाए थे उसे फ्लैट करके हम ऐसे अलग-अलग से स्टिच कर लेंगे इस तरीके से। अब हम ना जहाँ पे खुला छोड़ा था वहाँ से कर लेंगे सीधा।
यहाँ से आपको सीधा कर लेना है। तो इसमें इतनी फिनिशिंग आएगी, आप अलग से कोई स्ट्रिप लगा के कवर सिलाई नहीं करनी पड़ेगी, अलग से ऊपर की ओर पट्टी भी नहीं लगानी पड़ेगी। अब ये जो खुला पार्ट है यहाँ पे स्टिच करके पैक कर लीजिएगा, इसे अंदर की ओर पुश करें और फिर ऊपर की ओर आपको लेनी है टॉप स्टिच। आप यहाँ पे देख सकते हैं हम यहाँ पे टॉप स्टिच कर लेंगे इस तरीके से। और अब देखिए ये बिना जिप की हमारी प्यारी सी शॉपिंग बैग रेडी हो गई है। इसके अंदर बहुत सारी जगह है और जिसे भी बिना जिप की बैग बनानी है उसके लिए ये बहुत ही प्यारा सा आइडिया है और बहुत सुंदर तरीके से बचे हुए टुकड़ों से बन जाती है। तो कैसा लगा ज़रूर से बताना। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट वीडियो की तरफ। तो यहाँ पे मेरी पुरानी कुर्ती है, बिल्कुल ही पुरानी हो गई थी, जिसका हम रीयूज़ करेंगे। सबसे पहले मैंने यहाँ से इसे कट कर लिया है और फिर मैंने फिर से राइस बैग सेंटर में डाल के आगे पीछे का पार्ट इस तरीके से क्विल्ट कर लिया है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे 21 बाय 17 इंचेस का ये पार्ट है और साइड से आपको इसे स्टिच कर लेना है। तो ये जो चीज़ है आप ऑनलाइन देखने जाओगे तो महंगी है, लेकिन ये फ्री में हमारी हो गई है। आप यहाँ पे जहाँ पे आपका वॉश एरिया है वहाँ पे इस तरीके से थोड़े बहुत जो बर्तन है धो के इस तरीके से रख सकते हैं, और या फिर आप जो बर्तन धोने की टोकरी हमारी होती है वो भी इसके ऊपर रख सकते हैं, बास्केट जो है, और नीचे पानी नहीं जाएगा, जिसकी वजह से आपका जो नीचे का पार्ट है वो ख़राब नहीं होगा। अब छोटा सा टुकड़ा बचा था जिसका लिया है टेन बाय फोर इंचज़ का इस, और एक हमने रबर बैंड ले ली है। इसे दोनों साइड से आपको इसे स्टिच करते हुए फोल्ड कर लेना है। फ्रेंड्स ये आइडिया आपको बहुत ही यूजफुल लगेगा। अगर आपके पास आपकी बेटियां हैं तो उसके लिए तो ये बहुत ही यूजफुल है। तो यहाँ पे मैंने दोनों साइड से फोल्ड कर लिया है, उसके बाद हम साइड से भी स्टिच कर लेंगे। साइड में से स्टिच करने के बाद हमें क्या करना है, जो रबर बैंड है वो ले लीजिए और इसे अंदर की ओर इस तरीके से डालें और दोनों किनारों को पकड़ना है आपको। देखिए कुछ इस तरीके से जहाँ पे हमने जोड़ लगाए, लगा, लगाया था वहीं से हम स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। यहाँ से इसे हमें जोड़ते जाना है, देखिए कुछ इस तरीके से। तो पूरे राउंड में आपको ऐसे जोड़ते जाना है और स्टिच कर लेना है, जिससे ना हमारा एक प्यारा सा रबर बैंड बनकर रेडी हो जाएगा। या फिर अभी बहुत सारे लोग हाथ में पहनते हैं वो, तो वो भी बन जाएगा। बच्चियों को ये बहुत पसंद होता है। और ये मैंने फ्रांसी की कुर्ती सिली थी, उसी में से बचा हुआ टुकड़ा था, तो उसका जो कुर्ती है, कपड़े हैं, उसका मैचिंग सा ये हमारा रबर बैंड बनकर रेडी हो गया है। और मैं बता रही हूँ आपको कि ये हाथ में भी पहना जाता है इस तरीके से बना के, तो आप बहुत सारे ऐसे बना सकते हैं। अब मैंने 11 बाय 11 इंचज़ का ये छोटा सा पाउच रखा बना लिया है। पाउच बनाने के लिए रैक स्क्वायर पीस कट किया है। उसके साथ हम जिप जोड़ेंगे, फिर करेंगे यहाँ पे टॉप स्टिच। होप करती हूँ ये सिंपल और सुंदर से आइडिया आपको बहुत काम आएंगे। अब जिप को ओपन किया और यहाँ पे दूसरी साइड स्टिच कर लिया। अब हम टॉप स्टिच कर लेंगे।
उसके बाद जिप के अंदर रनर डाल देंगे। और यहाँ पे मैंने जो इसमें राइस बैग अटैच की है वहाँ पे आप अस्तर अटैच कर सकते हैं या फिर जहाँ पे प्लेन पार्ट है वो जोड़ सकते हैं। अब देखिए हमने जिप को जोड़ने के बाद रनर डालने के बाद हमें इसे उल्टा करना है और आपको इसमें अलग नहीं करना है, दोनों साइड हमें सिर्फ प्लेट लेनी है। तो यहाँ पे क्या करना है, टू फिंगर पे फ्रंट और बैक साइड में मार्किंग करनी है और फिर आपको ऐसे दोनों मार्किंग को मिलाना है। सारे कॉर्नर पे सेम मार्किंग करनी है और फिर आपको इसे ऐसे मिलाते हुए प्लेट लेनी है। देखिए, और जिप को आपको सेंटर में रखना है। यहाँ पे आप अच्छे से सेट करें और फिर स्टिच करें। यहाँ पे आपको इस तरीके से स्टिच करना है। तो आपको अलग से ज़्यादा कुछ कट नहीं करना पड़ेगा और बहुत ही प्यारा सा सुंदर सा एक पेंसिल पाउच कॉस्मेटिक रखने के लिए या फिर चूड़ियाँ रख सकते हैं, जो भी आपको रखना है। अब देखिए दूसरी साइड हम सेम इसी मेथड से एक प्लेट ले लेंगे। जो देखिए आप जैसे मैं कर रही हूँ वैसे ही आपको करना है। आपको अच्छे से समझ आ जाए उसी तरीके से आपको करके प्लेट लेनी है और यहाँ पे कर लेना है स्टिच। स्टिच करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने बना लिया है। अब हम इसे करेंगे सीधा। तो यहाँ पे सुंदर सी साइड में डिज़ाइन बनकर रेडी हो गई और प्यारा सा पाउच बन गया है। आप किसी को भी गिफ्ट कर सकते हैं या फिर अपनी बच्चियों की चूड़ियाँ, अपने कॉस्मेटिक सामान या फिर छोटी मोटी जो भी चीज़ें हैं इसमें रख सकती हैं। तो तीन चारों आइडिया आपको कैसे लगे मुझे कमेंट करके बताना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय भारत।